नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर मुकेश सारासवत है, मैं जे-पी इंस्टिटूट आफ इंफोर्मिशन टेक्नलोजी नॉइडा, मैं असिस्टेंट प्रोफिसर के पत पर कार रहत हूं पिछली चरचा में हमने aesthetic webpage design करना सीखा था, जिसमें हमने basic HTML के text का प्रियोग किया, उन text में हमने formatting text और list text का प्रियोग करना सीखा, आज की चरचा में हम hyperlinks create करना और images को webpage में प्रदर्शित करना, साथ में table को webpage में design करना सीखेंगे web pages में एक document से दूसरे document में जाने के लिए हम hyperlinks का प्रियोग करते हैं हर document एक ही web page में दो अलग-अलग जगए हो सकता है या दो अलग-अलग web pages में हो सकता है hyperlink बनाने के बाद hyperlink text के उपर यदि mouse को ले जाया जाए तो उसका श्वरूप एक हाथ की भाती हो जाता है तथा उस link पर क्लिक करने पर हम दूसरे document को open कर सकते हैं hyperlink बनाने के लिए हम a tag का प्रियोग करते हैं a tag में हम दूसरे document का address भी देते हैं जिसके लिए हम href attribute का प्रियोग करते हैं जैसा कि इस slide के html code में दर्शाय गया है कि a tag के साथ हमने href attribute का use किया गया है href attribute की value एक address को दर्शाती है जब जिस text को हमें hyperlink में convert करना है उस text को हम a tag के start tag और end tag के बीच में लिखते हैं जब भी हम इस html code को web browser में visit करेंगे तो visit our university एक hyperlink के रूप में प्रदर्शित होता है इस पर यदि click करेंगे तो यह हमें www.uou.ac.ind web page पर ले जाएगा यदि हम जिस document का link provide करना चाहते हैं यदि वह document html file की location पर ही save है तो हमें उसका पूरा address लिखने की जरूत नहीं होती और हम सिर्फ उसका नाम href attribute की value की रूप में लिख सकते हैं जैसा slide में दश आया गया है इसका फायदा है कि यदि किसी पूरी website का location change होता है तो हमें file का location change करने की जरूत नहीं होती है image tag web page बे image को परदर्शित करने के लिए img tag का प्रयोग किया जाता है img tag के साथ हमें image का नाम भी देना पड़ता है जिसको हम img tag के src attribute को assign करते है यदि image stml file की location पर ही है तो image का पूरा address देने की जरूत नहीं होती है जैसा के हम slide में stml code में दशाय गया है img tag के और भी attribute होते है जैसे alt attribute जिसकी value web page पर प्रदर्शित होती है जब web page उस image को load नहीं कर पाता है इसके अलाबा हम image का size भी fix कर सकते है उसके लिए हम width और height attribute का प्रयोग करते है जैसा के slide में दशाय गया है table tags web page में tables को बनाने के लिए table tag का प्रयोग किया जाता है tables के अंदर जैसा हम जानते है rows और columns भी होते है table tag के अंदर rows बनाने के लिए हम tr tag का प्रयोग करते हैं जितने tr tag हम बनाएंगे उतनी ही rows हमारी table में create होंगी हर row के अंदर column को बनाने के लिए हम td tag का प्रयोग करते हैं table के first row को हम column header की तरह प्रदश्यत कर सकते हैं इसके लिए हम td tag की जगट th tag का प्रयोग करते हैं th tag text को bold और center कर देता है इसके लावा हम table की within attribute को भी use कर सकते हैं जैसे table की border को यदि हमें set करना है तो हम border attribute का use कर सकते हैं यदि हम दो से ज़्यादा columns को merge करना चाहें तो हम column span का प्रयोग कर सकते हैं यदि हम rows को merge करना चाहें तो हम row span property को use कर सकते हैं table का caption देने के लिए हम caption का प्रयोग कर सकते हैं अगली slide में हमने एक HTML code को प्रदश्यत किया है जिसके दौरा हम एक table को बनाना सीखेंगे इस slide में एक HTML code दरशाया गया है जिसके दौरा हमने एक table को बनाया है इस table में चार rows बनाई गई हैं और दो columns बनाए गए हैं पहली row को हमने सारे columns को merge किया हुआ है इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले table tag का प्रयोग किया गया है जिसमें एक attribute border यूज किया गया है border का width हमने 5 pixels दिया है उस हिसाब से border हमारा create हो जाता है उसके बाद हमने caption का use किया गया है caption table के caption को represent करने के लिए use किया जाता है यहाँ पर table का caption student report है उसके बाद हमने पहली row को create किया है उसके लिए हमने tr tag का use किया है tr tag के अंदर हमने 2 columns को merge किया है और उस column को हमने as a header column की तरह भी बनाया है इसलिए हमने th tag का use किया है th tag के अंदर हमें column को merge करना है इसलिए हमने column span attribute का प्रयोग किया है और उसकी value को 2 किया है 2 का मतलब यहाँ पर 2 columns को merge करना है इसके बाद हमने उस table की value को उस cell की value को हमने लिखा है जो के engineering first year है उसके बाद हमने उस header को बंद कर दिया है उसके बाद हमने दूसरी row create की है उस row में हमने 2 अलग-अलग column create की है हर column के लिए हमने th tag का use किया हुआ है th again एक header tag है जो के हमारे tags को bold और centric कर देता है इसके बाद हमने 3rd column बनाया है जिसमें 2 column है जो के normal columns है जिनके लिए हमने td tag का use किया गया है पहले column में हमने rames को लिखा है दूसरे column में cse लिखा है हमने 3rd row को create किया है इस तरह हम अपनी च्छानुसार विविन प्रकार की tables को create कर सकते हैं आज की चर्चां पर हमने देखा कि हम web page में hyper links कैसे create कर सकते है images को हम कैसे پृदश्यत कर सकते हैं और विविन प्रकार की tables को हम कैसे create कर सकते हैं धन्यवाद झाल